हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी teachcorders channel पर तो इस तरेज में हम लोग admin के theme को setup करने वाले हैं तो एक काम करते हैं next session में हम लोग admin के theme को setup करे हैं इस session में कुछ और कर लेते हैं जो कि हमारा missing रहा गया एक वैसे नहीं भी करेंगे तो कोई problem नहीं है लेकिन फिर भी हम इसलिये करते हैं क्योंकि हमें कुछ file को secret रखना होता है तो secret file को रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं config.env का use करते हैं तो यह काम करते हैं config.env के नाम से एक file बना लेते हैं c o n f i g dot e n v ठीक हैं और यहां पर क्या हम इस भी होगा क्या है जैसे कि हमारा port यहां पर चल रहा है 200 तो इस ही को हमें यूज करेंगें इसके अधने ठीक है तो यहां पर लिगते हैं P O R T port is equal to 200 ओके 200 ठीक है अब हम यहां पर क्या करेंगें let .env is equal to require उसके बाद इसके अधने लिखेंगें .env ठीक है ओके उसके बाद क्या करेंगे .env .config और curly braces और इसके तंदर लिखेंगे path और आपका जहां path है ठीक है इसके string के रुप में लिखेंगे यहां पर .env और उसके बाद हमारा config.env यह फाइल का नाम है .env ओके अब इसको यूज कैसे करेंगे तो इसको यूज करने के लिए जो आप यह.env बनाया है इसको यहां पर कर लेंगे .env .process प्रोसेस सबसे पहले लिखें कि प्रोसेस.env.port .env. क्या लिखेंगे ? port port कौन सा है ? यह आपका port का यह नाम है इसी को कॉपी करके यहां पर चाहे तो यहां पर पेस्ट कर सकते हैं उके उसके बाद इसको रण करा करके पहले देखते हैं node node 1 इंटर करते हैं यह 200 port दे रहा है तो यह हमारा काम कर रहा या नहीं तो यह काम करते हैं इसको भी हम डाइनेमिक ही कर लेते हैं पता चल जाएगा देखिए 200 port बरकेंग अगर यहां पर हम 300 करते हैं तो यह 300 पर चल जाएगा ठीक है सेब करते हैं और फिर इसको सेब करते हैं यह देखिए अब 300 देगा तो अब हमें हमारा रण होगा कहां कितने पर 300 port पर ठीक है यह देखिए और इसके अंदर admin जैसे कि admin कर रहे थे सब कुछ काम करेगा प्रोपर कोई दिक्कत नहीं होगा admin देखिए admin और इसके अंदर हम page बनाये थे page देखिए this is admin page ठीक है यह प्रोपर ढंक से काम कर रहा है तो आयोप कि यह आप लोग config.env का यूज करना सिख गए होंगा इसका यूज इसलिए करते हैं कि हमें कोई file को secret रखना होता है देखिए यहां पर हम यह जो secret file था secret code था इसको हम इसके अंदर डाल दिया ठीक है किन ही को topic से कोई related कोई question हो या doubt हो था हमारे comment box में अपना comment डालेंगे ताकि आपके doubt या question को अच्छे से हम clear कर सकें दोस्तो हमारे channel को support करने के लिए please आप like करेंगे comment करेंगे share करेंगे और subscribe करेंगे जिसे हमारा मनुवल बढ़ते रहेगा और आपको एलिए research करके एक एक अच्छे से अच्छे topic पे हम video लाते रहेंगे जिसे आपका career develop होते रहेगा तो मिलते हैं दोस्तों next video में नए topic के साथ तब तक के लिए धन्यवाद